Hi friend, welcome to PLC. आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि C language में Union क्या होता है। C language में हम लोग Structure पढ़ चुके हैं। अगर आप Structure पढ़ लिए हैं तो Union आपके लिए एकदम आसान है, क्योंकि Union एकदम Structure की तरह ही देखने में है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इसका डेफिनेशन क्या कहता है और फिर इसके सिंटेक्स को समझेंगे, एक example भी देखेंगे। तो आइए डेफिनेशन पढ़ते हैं। Like structure, union is also a user defined data type. एक structure user defined data type होता है, मतलब एक Structure का यूज करके हम लोग यूजर डिफाइंड डाटा टाइप बना लेते हैं। तो ठीक उसी तरह से आप Union का भी इस्तेमाल करके एक यूजर डिफाइंड डाटा टाइप बना सकते हैं। तो ये क्या है, एक यूजर डिफाइंड डाटा टाइप है। In union all members share the same memory location. Union में जितने भी मेंबर्स होते हैं, दो मेंबर हो या दस मेंबर हो, वो सारे मेंबर एक ही लोकेशन को शेयर करते हैं। मतलब एक ही मेमोरी एलोकेट होगा और सारे मेंबर्स का डाटा वहीं पे रखा जाएगा। ठीक है, ऐसा Structure में नहीं होता है। Structure में जितने भी मेंबर्स होते हैं उनके लिए अलग-अलग मेमोरी एलोकेट किया जाता है। अगर आपने Structure पढ़ा है तो इस चीज़ को आप समझ रहे होंगे। ठीक है, अगर आप नहीं पढ़े हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर Structure ज़रूर देख लीजिए। तो आइए इसके सिंटेक्स को समझते हैं। देखिए, सिंटेक्स एकदम Structure की तरह ही है। यहाँ पे struct keyword होता है और बाकी सब यही चीज़ होता है। तो बस struct keyword को हटा दिया गया है, यहाँ Union keyword लगा दिया गया है। फिर Union का एक नाम होगा और जितने मेंबर आप इसमें डिक्लेयर करना चाहते हैं उतने मेंबर को आप डिक्लेयर कीजिए और फिर, फिर कर्ली ब्रेसेस क्लोज करके एक सेमीकोलन लगा दीजिए। ठीक है, ये रहा सिंटेक्स। Example देख लीजिए, सिंटेक्स अगर समझ में नहीं आया है तो example से 100% समझ में आ जाएगा। एक क्या करना है, कीवर्ड Union keyword लगा देना है। कुछ भी नाम दे सकते हैं। यहाँ पे आप जो वेरिएबल का नाम देते हैं उसी कंडीशन को फॉलो करते हुए यहाँ पे कुछ भी नाम दे सकते हैं Union का, और इसके अंदर मेंबर आपको डिक्लेयर करना होगा। तो हमने क्या किया है, यहाँ पे दो ही मेंबर बनाया है, एक कैरेक्टर टाइप सी है और एक इंटीजर टाइप आई है। ठीक है, तो इस example को हम लोग Structure से कंपेयर करते हैं कि Structure से Union कितना अलग है। तो क्या करते हैं, ठीक इसी तरह का एक हम Structure तैयार कर लेते हैं बगल में। तो हम क्या करते हैं, struct keyword लगाते हैं, और इसका भी नाम दे देते हैं डेमो, ठीक है। और इसमें भी एक कैर सी टाइप, कैर टाइप का एक सी वेरिएबल बना लेते हैं और फिर इंट टाइप का एक आई वेरिएबल बना लेते हैं। और क्या किया हमने, Structure को बंद कर दिया। अब आपको क्या करना होगा, एक Structure वेरिएबल बनाना होगा तो स्ट्रक्ट लिखना पड़ता है और फिर डेमो भी लिखना पड़ता है और फिर मान लिया कि एस वन नाम का एक Structure वेरिएबल हमने बनाया। तो जब हम लोग Structure वेरिएबल बनाते हैं तो क्या होता है, तब जाके मेमोरी में स्पेस एलोकेट होता है। मतलब कि इसका नाम हो जाएगा एस वन, इसके दो मेंबर हो जाएंगे, एक मेंबर हो जाएगा सी, दूसरा मेंबर हो जाएगा आई। तो सी कितना बाइट का हो जाएगा, वन बाइट, क्योंकि कैरेक्टर टाइप है, और आई कितने बाइट का हो जाएगा, दो बाइट। तो अगर हम समझे तो ये टोटल एस वन कितना बाइट स्पेस लेगा मेमोरी में, थ्री बाइट, ठीक है। मेमोरी में कितना स्पेस लिया, थ्री बाइट। एस वन जो Structure वेरिएबल है, इनके जो भी मेंबर हैं उनके लिए अलग-अलग मेमोरी एलोकेट किया जाता है, तो ये तीन बाइट मेमोरी, अ, ऑक्यूपाई करेगा, ठीक है। लेकिन अगर Union के केस में अगर एक हम Union वेरिएबल बनाते हैं तब क्या होगा, तो आइए इस चीज़ को समझते हैं। Union लिखना होगा आपको और फिर डेमो लिखना होगा और वेरिएबल का नाम आप दीजिए जैसे कि यू वन, ठीक है। तो ये एक यू वन नाम का वेरिएबल बनेगा। कौन, Union वेरिएबल का नाम क्या है, यू वन. तो यहाँ पे क्या होगा कि ये यू वन तो बनेगा, लेकिन इनके लिए दो अलग-अलग मेमोरी एलोकेट नहीं होगा, एक ही मेमोरी एलोकेट होगा। और वो मेमोरी किस हिसाब से एलोकेट होगा, इंटीजर के लिए एलोकेट होगा, क्योंकि इन दोनों में अगर कंपेयर आप करते हैं तो सबसे ज़्यादा स्पेस कौन ऑक्यूपाई करता है, इंट। इंट दो बाइट स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, तो यहाँ पे एक ही मेमोरी एलोकेट होगा केवल इंटीजर टाइप डाटा के लिए, और उसी में जो सी है उसका भी डाटा स्टोर किया जाएगा, ठीक है ना। तो Union में थोड़ा सा फ़ायदा क्या हो जाता है कि ये मेमोरी बचाता है, तो आप बोल सकते हैं कि ये मेमोरी इफिशियंट होता है। तो अगर हम यहाँ देखें तो ये कितना बाइट मेमोरी एलोकेट कर रहा है, दो बाइट, और यहाँ तीन बाइट, तो एक बाइट का फ़ायदा यहाँ हो जाता है। लेकिन ये इसको थोड़ा सा ऑपरेट करना, मतलब इस पे काम करने में कुछ कंडीशन को फॉलो करना होता है। तो वो कंडीशन क्या है, आइए हम लोग एक प्रोग्राम बनाकर उस चीज़ को समझते हैं। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं कि Union बनाते हैं इस प्रोग्राम में। तो देखिए Structure की तरह आप Union को मेन के बाहर भी बना सकते हैं या मेन फंक्शन के अंदर भी बना सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, मेन फंक्शन के बाहर ही बनाते हैं, ठीक है। तो आइए हम लोग कोडिंग करते हैं।
तो मेन फंक्शन के बाहर बनाना है तो यहाँ पे Union कीवर्ड लगाते हैं और इसका कुछ नाम दे सकते हैं आप, तो हम डेमो ही इसका नाम दे देते हैं। आपको क्या करना है, कर्ली ब्रेसेस लगाना है और इसके अंदर मेंबर वेरिएबल बनाना है, जैसे कि इंट ए एक वेरिएबल हो गया, दूसरा वेरिएबल कैर सी। आप ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, सी को ऊपर बना लीजिए और ए को नीचे बना लीजिए, उतना भी आप कर सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने जा रहा है। चलिए ये क्या बन गया, एक डेमो नाम से Union बन गया। अब इसका हम लोगों को क्या करना होगा, वेरिएबल बनाना होगा, मतलब Union वेरिएबल बनाना होगा। तो Union वेरिएबल के लिए Union लिखना होगा, फिर डेमो लिखना होगा। अब वेरिएबल का नाम आप दे दीजिए, कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि यू ही दे दीजिए। तो यू नाम का एक क्या बन गया, वेरिएबल बन गया, Union वेरिएबल। तो अब इस Union वेरिएबल में जैसे कि यू के अंदर हमें क्या करना होगा, वैल्यू डालना होगा। तो यू के अंदर दो मेंबर है ना, ए और सी, तो उन दोनों के अंदर वैल्यू डालना होगा। तो हम लोग वैल्यू डालने के लिए क्या करेंगे, डॉट ऑपरेटर का यूज करेंगे। मेंबर वेरिएबल को एक्सेस करने के लिए डॉट ऑपरेटर का यूज किया जाता है। तो यू डॉट ए, तो इसमें वैल्यू डाल देते हैं, जैसे कि वन फिफ्टी हो गया इंटीजर टाइप वैल्यू, और फिर यू डॉट सी में हमें क्या डालना है, कैरेक्टर टाइप। तो कैरेक्टर टाइप कुछ भी डाल दीजिए, जैसे कि हम डाल देते हैं डॉलर, डॉलर साइन को ही हम क्या कर दिए, असाइन कर दिए किसमें, Union के सी वाले मेंबर में। तो चलिए दोनों को डाटा मिल गया। अब हमें क्या करना है, जस्ट प्रिंट करके देख लेना है। तो चलिए हम प्रिंट करते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं value of A equal to, ताकि इससे हमें देखने को मिले कि एक्चुअल में वैल्यू स्टोर हो पा रहा है कि नहीं। तो इक्वल टू परसेंट डी लगाना होगा, इंटीजर टाइप है ए में वैल्यू, और यहाँ पे यू डॉट ए को प्रिंट करना होगा। ये सब अब आपको आता होगा। अब दूसरा वैल्यू भी प्रिंट करना है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, पहले स्लैश एन लगा के लाइन चेंज कर देते हैं, लिखते हैं value of C equal to percent C. Percent से इसीलिए लगा रहे हैं क्योंकि कैरेक्टर टाइप डाटा है। यू डॉट सी। चलिए हो गया, प्रोग्राम बन गया, ठीक है। अब इसको हम रन कराते हैं, रन कराकर देखते हैं प्रिंट करके कि क्या प्रिंट सही आ रहा है। तो चलिए रन कराते हैं।
देखिए हमने रन करा दिया, लेकिन आप थोड़ा सा गौर कीजिए, जो वैल्यू ऑफ ए है वो 36 आ रहा है, जबकि हमने क्या स्टोर किया है 150। ठीक है, अब देख लीजिए हमने यहाँ पे क्या स्टोर किया है 150, यहाँ पे आउटपुट के तौर पे क्या आ रहा है 36, गलत आ रहा है, आ रहा है ना। चलिए, लेकिन अगर सी में जो हम स्टोर किए हैं डॉलर साइन वो सही आ रहा है, मतलब कि एक सही काम कर रहा है, एक सही काम नहीं कर रहा है। ठीक है, इसके पीछे का लॉजिक समझ लीजिए, क्योंकि हम पहले ही पढ़ लिए हैं क्या कि जो भी यूनियन वेरिएबल है यू, इसमें जो भी मेंबर्स हैं उनके डाटा को स्टोर करने के लिए एक ही मेमोरी लोकेशन को यूज किया जाता है। मान लीजिए इंटीजर डाटा, अ, को स्टोर करने के लिए 2 बाइट का स्पेस एलोकेट किया होगा। ठीक है, तो पहली बार में हमने यहाँ पे, अ, क्या रख दिया 150। तो यहाँ पे हम पहले, पहले 150 रख रहे हैं तो वो 150 तो आ गया, लेकिन जस्ट उसके बाद हम क्या स्टोर कर रहे हैं डॉलर साइन। तो अब ये 150 यहाँ से क्या हो जाएगा, हट जाएगा, मतलब वहाँ से 150 क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, और वहाँ पे क्या स्टोर हो जाएगा डॉलर साइन। तो 150 तो गायब हो गया, तो 150 गायब हो गया इसीलिए 150 नहीं आया है, कुछ उलूल जुलूल आउटपुट में आ गया है जैसे कि 36। इसके पीछे का यही कारण है। तो आउटपुट सही आए तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, उसके लिए हमें यही करना होगा कि एक एक करके डालना होगा वैल्यू, उसको प्रिंट करा लेना होगा, फिर दूसरा वैल्यू डालना होगा। तो चलिए ऐसा करके देखते हैं। तो हमें कुछ नहीं करना है इसके लिए, यहाँ से एक प्रिंट एफ को काटते हैं, मतलब यहाँ से हम क्या करते हैं इसको कट करते हैं और जस्ट पहले हम यहाँ पे हम क्या कर देते हैं पेस्ट कर देते हैं, बस अब आउटपुट सही आएगा। इससे क्या हुआ कि वेरिएबल ए में, अ, वैल्यू डाल रहे हैं, जस्ट उसको प्रिंट करा कर देख ले रहे हैं, फिर उसके बाद वेरिएबल सी में वैल्यू हम डाल रहे हैं। देखिए अब आउटपुट 100% एकदम करेक्ट आएगा, आया है ना, एकदम सही आउटपुट आया है। तो ये है यूनियन, और इस तरह का सावधानी आपको, अ, बरतना होगा जब आप यूनियन पे काम करेंगे तो। तो चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक लेकर। तब तक के लिए थैंक यू। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।